हाय एवरीवन, और सभी को नमस्कार। मेरे channel learning with Richa Giri में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम पढ़ेंगे हेरिडिटी और environment का क्या असर पड़ता है Intelligence पे। हेरिडिटी जिसे हम जीन या जेनेटिक्स से रिलेट कर सकते हैं, और environment यानी कि वातावरण, तो उस पर Intelligence का, उनका Intelligence पे क्या असर पड़ता है, तो हम देखते हैं। यदि वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए, और यदि अभी तक आपने नहीं सब्सक्राइब किया है तो सब्सक्राइब कीजिए with the bell icon.
Genetic and environmental influences on intelligence. तो Intelligence पर जेनेटिक और environment का कितना इन्फ्लुएंस है ये हम देखते हैं। ये साइकोलॉजी के फील्ड में बहुत ही कंट्रोवर्शियल टॉपिक है और साइकोलॉजिस्ट ने इसे एक हॉट टॉपिक माना है। देखते हैं इसमें क्या है। तो जो जेनेटिक्स और environment है दोनों ही इम्पोर्टेंट रोल प्ले करते हैं Intelligence को डिटरमाइन करने में। और कुछ साइंटिस्ट जो कि जेनेटिक्स को फेवर करते हैं उनका ये मानना है कि चालीस टू अस्सी परसेंट जो वेरिएंस है I Q में वो जीन से लिंक है। Now what is this gene? ये जीन क्या है? तो जैसे बॉडी में एक ह्यूमन बॉडी है, वो किस चीज़ से बना होता है? तो वो सेल्स से बना होता है। और सेल्स में क्या क्या होते हैं? तो सेल्स में बहुत सारे कंपोनेंट्स होते हैं जिन्हें हम ऑर्गेनली कहते हैं। तो उसमें से एक कंपोनेंट जो होता है सेल का वो न्यूक्लियस होता है, और न्यूक्लियस के अंदर जीन होता है। तो यही जीन जो है वो डिटरमाइन करता है कि इंटेलिजेंस फैक्टर पेरेंट्स से कितना आया है। मतलब इसी जीन के कारण जो पेरेंट्स का कैरेक्टर है वो चाइल्ड में आता है। और नोट करने वाली बात ये है कि जो जेनेटिक्स ऑफ इंटेलिजेंस है वो सिंगल जीन से इन्फ्लुएंस नहीं होता है, बल्कि बहुत सारे जीन के इंटरेक्शन से इन्फ्लुएंस होता है। तो एक सिंगल जीन जो है वो इंटेलिजेंस को डिटरमाइन करने में रिस्पॉन्सिबल नहीं है, बल्कि बहुत सारे जो जीन है वो इंटरेक्ट करते हैं, कॉम्प्लेक्स फॉर्म बनाते हैं, उससे इंटेलिजेंस पर असर पड़ता है। तो जो जेनेटिक्स को फेवर करते हैं जो रिसर्चर्स, उनका ये कहना है कि जेनेटिक्स के कारण इंटेलिजेंस है, बट ये जेनेटिक्स के कारण क्या एक्सप्रेस हो सकता है? तो जो साइकोलॉजिस्ट environment को फेवर करते हैं वो कहते हैं कि environment के कारण जो इंटेलिजेंस है वो एक्सप्रेस होता है। तो हम ये कंक्लूजन पे पहुंचे कि जेनेटिक्स और environment दोनों इंटरैक्ट करके जीन को, जेनेटिक कैरेक्टर को या इंटेलिजेंस को एक्सप्रेस करते हैं। हम एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। एक चाइल्ड बहुत ही तेज़ पैदा हुआ है, बट वो एक डिप्राइव्ड कल्चर में, डिप्राइव्ड वातावरण में पैदा हुआ है जहां उससे ठीक से नॉरिशमेंट नहीं मिल रहा है, खाना नहीं मिल रहा है, उसे एजुकेशनल अपॉर्चुनिटी नहीं मिल रही है। तो यहाँ उसका इंटेलिजेंस जो फैक्टर है वो दिखता नहीं है। तो ये कहा जा सकता है कि जीन के कारण उसके अंदर इंटेलिजेंस वाले ट्रेट तो हैं, कैरेक्टर तो है, बट वो एक्सप्रेस नहीं हो पा रहे हैं। तो environment का भी बहुत बड़ा रोल है इसे एक्सप्रेस करने में। हम दो टाइप के एविडेंसेस देखेंगे। तो एक एविडेंस में हमें ये देखने को मिलेगा कि जो जीन है उसका ज़्यादा इन्फ्लुएंस है इंटेलिजेंस पर, और दूसरे एविडेंस में हमें ये देखने को मिलेगा जो environment है उसका ज़्यादा इन्फ्लुएंस है इंटेलिजेंस पर। तो देखते हैं हम इसमें evidence of genetic influence on intelligence. इसमें हम ट्विंस की बातें करेंगे, जिसमें दो केस स्टडी देखेंगे, एक तो आइडेंटिकल ट्विंस पे, दूसरा फ्रैटर्नल ट्विंस पे। तो पहले हम ये जान लेते हैं कि आइडेंटिकल ट्विंस क्या होता है और फ्रैटर्नल ट्विंस क्या होता है। तो आइडेंटिकल ट्विंस जो होता है एक ही मॉम से एक ही टाइम जन्म लेता है और सेम एग से जन्म लेता है। वो सेम एग अलग अलग पार्ट में बढ़ जाते हैं, दो एम्ब्रियो बनाते हैं और दो एम्ब्रियो से दो बेबी बनता है। और फ्रैटर्नल ट्विंस भी सेम मदर से होता है, सेम टाइम होता है, बट दो डिफरेंट डिफरेंट एग से होता है। तो ये केस स्टडी प्लोमिन और स्पिनेट ने दो हज़ार चार में दिखाई थी। तो इसमें हमने ये देखा कि जो आइडेंटिकल ट्विंस है और फ्रैटर्नल ट्विंस है, दोनों को सेम टाइप का वातावरण मिला, तब भी जो आइडेंटिकल ट्विंस हैं उनमें ज़्यादा सिमिलैरिटी देखने को मिली रैदर फ्रैटर्नल ट्विंस में। तो siblings reared together in the same home have I Q that are more similar than those of adopted child or children rather raised together in the same environment. तो यहाँ हमें ये भी देखने को मिल रहा है मैग्यू और अदर्स के केस स्टडी में, जो कि नाइनटीन नाइंटी थ्री में की गई थी, कि जो सीबलिंग्स हैं, जो ब्रदर्स एंड सिस्टर्स हैं, उनका I Q ज़्यादा सिमिलर दिख रहा है then those जो कि एडॉप्टेड चाइल्ड है। तो जो सेम माता पिता के बच्चे में ज़्यादा सिमिलैरिटी दिखती है इंटेलिजेंस क्वोटेंट में, और जो एडॉप्टेड चाइल्ड है उनको भी अगर एक उसी environment में पाला जाए तब भी उसमें I Q difference देखने मिलता है। तो ये एविडेंसेस, ये प्रमाण ये फेवर कर रहा है कि जीन का ज़्यादा इन्फ्लुएंस है इंटेलिजेंस में। इसके अलावा ये कहा जा सकता है कि कुछ अदर बायोलॉजिकल फैक्टर्स हैं, जैसे मैटरनल एज, मॉम का क्या एज है, plus paternal exposure to harmful substances, या मॉम या फादर कितने एक्सपोज्ड हैं, कितने हार्मफुल सब्सटेंस को कितना उन्होंने कंज्यूम किया है या कितना एक्सपोज है उससे, जिससे बच्चे के इंटेलिजेंस पे असर पड़ता है। प्लस बच्चे को जन्म देते वक्त माँ जो है वो क्या क्या न्यूट्रिएंट्स ली हैं और फादर भी जन्म लेने से पहले उनकी कैसी कैपेसिटी है, कितनी न्यूट्रिएंट्स उन्होंने ली है। तो ये सारी जो चीज़ें हैं वो इन्फ्लुएंस फैक्टर को इन्फ्लु वो इंटेलिजेंस फैक्टर को इन्फ्लुएंस करती हैं। हम अब कुछ environment का प्रमाण देखते हैं कि इसका क्या असर पड़ रहा है इंटेलिजेंस पर। तो यहाँ पे हमने देखा कि जो आइडेंटिकल ट्विंस हैं उनको अगर अलग अलग वातावरण में रखा जाए तो उनमें हमें I Q level का डिफरेंस मिलता है, जबकि ये आइडेंटिकल ट्विंस है। तो ये डिफरेंस क्यों मिल रहा है? ये उनमें environment के कारण मिल रहा है, क्योंकि वो अलग अलग environment में पले हैं, उन्हें अलग अलग नॉरिशमेंट प्रोवाइड की गई है, अलग अलग उन्हें कंडीशन मिला है अपने लाइफ को स्पेंड करने के लिए। तो ये भी study McGeough and others nineteen ninety three में दिखाई गई है। और हमने ये भी देखा है कि जो स्कूल अटेंडेंस है उससे भी I Q score में फ़र्क पड़ा है। और चिल्ड्रन जो हैं ये देखा गया है कि जो अपने first three to five months में ब्रेस्ट फीडेड होते हैं उनमें I Q level ज़्यादा अच्छा होता है then those children जिन्हें ब्रेस्ट फीड का मौका नहीं मिला है या फिर कम मिला है। और ये भी देखने को मिला है, एग्जाम्पल में हम ये कह सकते हैं कि जो फर्स्ट चाइल्ड होता है उसका I Q level ज़्यादा होता है। तो रिसर्चर्स का ये कहना है, जो कि environment को के इन्फ्लुएंस को ज़्यादा फेवर करते हैं, कि जो फर्स्ट चाइल्ड होते हैं उनमें माता पिता ज़्यादा केयरिंग होते हैं, कि उनसे ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस रहता है, उन्हें ज़्यादा वो प्रिविलेज प्रोवाइड करते हैं, तो इसके कारण उनका I Q level जो है वो ज़्यादा होता है।